हेलो दोस्तों, मैं कपिल साहू। आज हमारी work profile सीरीज़ में आज हम pointman के बारे में बात करेंगे। इससे पिछले वीडियो मैंने ट्रिक मैन को लेकर के बनाया है। आप अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के लिंक में जाके आप उस पर क्लिक करके देख लीजिएगा। तो आज हम बात करेंगे pointman के क्या क्या काम होते हैं, पूरी फुल डिटेल में हम उसमें बात करेंगे। जैसे वर्क क्या होता है, salary क्या होती है, promotion कैसे क्या होगा, और इसमें हम करियर कैसे क्या बना सकते हैं, टोटल ड्यूटी टाइम ओवर क्या होता है, मेडिकल कैस क्या लगेगा, ऑल बेसिक मतलब पूरी टोटल ओवरऑल डिटेल में हम इसमें बात करेंगे। तो आप यहाँ पे पूरे मतलब आप डायग्राम देख लीजिए, ये झंडी दिखा रहे हैं, झंडी दिखाना काम होता है, ये पॉइंट्स पे काम कर रहे हैं। ये देखिए हैंड वाला पॉइंट्स मतलब बैक के काम कर रहे हैं, ये यहाँ पे झंडी दिखा रहे हैं। तो आपको थोड़ा सा थोड़ा समझना आ, समझ में आने लगा होगा कि काम क्या होता है। आप इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको लगे कि आप वीडियो में इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी थी अच्छी है तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आगे हम बात करते हैं कि इनके क्या क्या मतलब पूरी डिटेल बारे बात करेंगे हम। देखिए आप ये पटरी यहाँ पे देख लीजिए, तो इसमें पॉइंट्स क्या होते हैं, ये पॉइंट्स होते हैं, ये पॉइंट्स होते हैं, ठीक है। ये आप देख रहे हो, ये क्या होता है pointman का। जैसे आज आजकल ऑटोमेटिक पॉइंट्स का ज़माना हो गया है, ऑटोमेटिक होता है, लेकिन अगर कोई दिक्कत आ जाती है, सपोज़ यहाँ पे कुछ पत्थर आ गया, तो ये ऑटोमेटिक तो काम कर नहीं पाएगा, तो इसके लिए हमें मैनुअली काम करना पड़ता है। मतलब pointman का काम होता है कि वो यहाँ पर आके इसको ठीक करे, मैनुअली ठीक करे, ठीक है ना। ये यहाँ पर ये पूरा सब सिग्नल उसमें लगा रहता है, यहाँ से पूरा सब चेक होता है, पूरा करके पूरा काम करा जाता है। आगे आप देखिए, देखते जाइए। अब ये ये देखिए, ये यहाँ पे ये हैंड ब्रेक है, ठीक है। मालगाड़ियों में अधिकतर रहता है ये, मालगाड़ियों में यह हैंड ब्रेक हैंड ब्रेक भी pointman का काम होता है, इसको लगाना, करना, खोलना, ये सारा pointman का भी काम होता है। हम आगे पूरी डिटेल बात करेंगे कि pointman के क्या क्या काम होते हैं, तो आप देख लीजिए, समझ लीजिए, इसमें क्लियर आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखो आगे बढ़ते हैं, पहले हम बेसिक बात बेसिक चीज़ें जान लेते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं। पॉइंट्स, इसमें पोस्ट जो होती है असिस्टेंट pointman की होती है और एक shuntman की होती है। तो असिस्टेंट pointman का, का मतलब बहुत सारे काम आते हैं इसके अंतर्गत, जैसे फ्लैग दिखाना है ना, एक शंटिंग भी काम होता है। तो शंटिंग का काम कौन करता है, shuntman करता है। जैसे कि गाड़ी को आ, गाड़ी को इंजन से अलग करना और जोड़ना, आपने प्लेटफॉर्म पर देखा होगा जो कुछ यार्ड्स रहते हैं, यार्ड्स वगैरह में मतलब क्या होता है, गाड़ी जाती है वहाँ पर जाके खड़ी हो जाती है, तो वहाँ पे इंजन से अलग करना पड़ता है और गाड़ी को इंजन से जोड़ना पड़ता है। ये shuntman का काम होता है। तो वहाँ पर शंटिंग का काम ज़्यादा होता है। तो आपको कौन से उसके काम के लिए रखा जा रहा है, कई बार यहाँ से वहाँ आपको कर दिया जाता है, ठीक है। मतलब बड़े बड़े स्टेशन पे ज़्यादातर ये अटैच और डिटैच वाला काम होता है।
ठीक है, छोटे वाले स्टेशन पर नहीं होता है। छोटे वाले स्टेशन पर क्या होता है, ज़्यादातर फ्लैग ही दिखाना मतलब होता है मेनली। बहुत ही सेफ्टी वाली पोस्ट है, बहुत ही साफ़ सुथरी पोस्ट है। अगर आप पूरे ग्रुप डी के उसमें देखा जाए, सत्रह पोस्ट में सबसे मतलब पहले नंबर चॉइस वाली पोस्ट होती है ये। आप अगर उसमें मेडिकल स्टैंडर्ड अगर आप देखेंगे तो A two medical standard use करा जाता है यहाँ पर। जब आप जिसका भी ए टू मेडिकल ही होगा उसी को यहाँ पर pointman दिया जाएगा। अगर इससे कम है आपका तो उसमें आपको पोस्ट नहीं मिलेगी। ठीक है, अब ड्यूटी आवर्स की हम बात कर लेते हैं तो बेसिकली मैक्सिमम टाइम आठ आवर्स की ड्यूटी होती है। ठीक है, बड़े बड़े स्टेशनों पे। अगर यहीं छोटे स्टेशन अगर होगा तो बारह घंटे की आपको ड्यूटी करनी पड़ जाएगी स्मॉल स्टेशन पे। ठीक है, और इसमें रोस्टर लागू होता है, दो दिन का भी रहता है, सात दिन का भी रहता है। जैसे दो दिन आपको मॉर्निंग में ड्यूटी कर ली, दो दिन आपने दोपहर में टाइम कर ड्यूटी कर ली, फिर नाइट का ड्यूटी कर ली दो दिन, तो ऐसे छः दिन हो जाते हैं, सातवें दिन आपका हॉलीडे रहता है। तो ऐसा दो दो दिन वाला रोस्टर भी रहता है और सात दिन वाला भी रोस्टर रहता है। ठीक है, मतलब छोटे स्टेशन छोटे स्टेशन पर आपको बहत्तर घंटे तक भी काम करना पड़ जाता है। मतलब कि बारह बारह घंटे के हिसाब से बारह पंच आठ छिंग बहत्तर, छः दिन के हिसाब से बहत्तर घंटे आपको काम करना पड़ सकता है। ठीक है, ट्रेनिंग की अगर बात करें तो ट्रेनिंग जो होती है एक मंथ की होती है मैक्सिमम। आपको हो सकता है पंद्रह दिन के लिए भेज दें, पंद्रह दिन के बाद भेज दें, हो सकता है कि एक महीने की पूरी ट्रेनिंग करवाएं। ठीक है, एक महीने की ट्रेनिंग होती है इसमें। अब आगे हम बात कर लेते हैं pointman के टोटल मतलब क्या क्या काम होते हैं जो आपको करने पड़ेंगे। ठीक है, तो हम देखते हैं यहाँ पर कोई भी अगर यार्ड में प्रॉब्लम आ जाती है, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो जैसे पॉइंट फेलियर हो जाता है या सिग्नल चेक करना। ठीक है, पॉइंट फेलियर मैंने आपको बताया था कि वो कुछ में अगर पत्थर वत्थर घुस जाए वगैरह कुछ उसमें तो निकाल के आपको वहाँ जाके हाथ से करके आना पड़ेगा। ठीक है, सिग्नल में अगर कोई खराबी आ जाती है तो आपको तुरंत वहाँ जाके देखना पड़ता है कि क्या खराबी आई, क्या है, कैसा क्या। ठीक है, ये pointman के काम होते हैं। ठीक है, एसएम का कोई मेमो रहता है जो लोको पायलट को देना रहता है, उस पर सिग्नेचर कराने रहते हैं और पायलट लोको पायलट सिग्नेचर करके वो गुड्स गार्ड्स तक पहुंचाना आपका ही एक pointman का ही काम होता है। ठीक है, और एसएम के जितने भी ऑर्डर रहते हैं उनका पालन करना मतलब pointman का ही काम है। पॉइंट बनाना मतलब जैसे आपको मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग में जो फोटो दिखाई थी उसमें पॉइंट्स बनाना ही वही आप वो पॉइंट बनाना कहलाता है। ट्रेन को पास करना मतलब कोई ट्रेन अगर गुजर रही है तो उसको झंडी दिखाना, उसको अपन ट्रेन ट्रेन पास करना रहता है। पॉइंट्स बनाने वाला आजकल तो मतलब सब ऑटोमेटिक हो चुका है, लेकिन कभी कोई अगर दिक्कत जाती है तो आपको मैनुअली वहाँ पे जाके करना पड़ सकता है। ठीक है, जब अगर ट्रेन पास हो रही होती है तो आपको उसमें व्हील देखना, मतलब प्रॉपर तरीके से घूम रहे हैं या नहीं घूम रहे हैं, कोई दिक्कत तो नहीं जा रही, कोई टूट तो नहीं है, कुछ टूट फूट तो नहीं हुई है, उसमें कोई आग माग को नहीं, आग तो नहीं लगी है, तो कहीं से धुआँ तो नहीं निकल रहा है। हॉट एक्सल देखना, मतलब हॉट एक्सल में क्या होता है कि जब पहिए में अगर कुछ घूमते हैं उसमें जो ब्रेक रहते हैं, ब्रेक कहीं चिपक तो नहीं गए हैं, जिसके कारण घिसने के कारण बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और गर्म होने से उसमें आग लगने का डर रहता है। वो सब आपको ट्रेनिंग में सिखाया जाएगा कि क्या-क्या होता है, क्या-क्या नहीं होता है।
ठीक है। और गुड्स ट्रेन हैंड ब्रेक खोलना, जो आपको मैंने गोल चक्र दिखाया था, ब्रेक हैंड, उसको हैंड ब्रेक बोलते हैं, उसको खोलना। एक लोको पायलट को कॉशन ऑर्डर भी देना होता है, क्योंकि पटरियों पर कभी कई बार क्या होता है, आगे काम चल रहा होता है तो उसकी जानकारी लोको पायलट को देनी पड़ती है, ठीक है, उसे हम कॉशन ऑर्डर बोलते हैं। pointman को कई बार गेटमैन का काम भी करना पड़ता है, क्योंकि कई बार गेटमैन छुट्टी पर चला जाता है तो हो सकता है उसकी जगह पर भेज दे। आज तक गेटमैन का काम पूरा कम खत्म कर दिया गया है लगभग लगभग, लेकिन क्या है फिर भी काम करना पड़ सकता है आपको कहाँ जिस, जिस जगह पर है। अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो एसएम को इन्फॉर्म करना रहता है। कोल, कोल वाली ट्रेन, आयरन ट्रेन जो रहती है उनको लोड अनलोड करना, मतलब स्टेशन के हिसाब से जो बड़े बड़े स्टेशन रहते हैं वहाँ पर कई बार हो जाता है कि सामान इधर से, आपको सामान उठा के कम ज़्यादा नहीं करना है, जो लेबर्स रहती है उनको मैनेज करना, उनको काम बताना कि क्या काम करना क्या नहीं करना। चलो आज आ, आगे हम डिस्कस कर लेते हैं कि क्या promotion हो सकते हैं, करियर ग्रोथ कैसा है इसमें। तो सबसे ज़्यादा promotion के चांसेस जो होते हैं वो pointman में ही होते हैं। आप वैसे ही दो से तीन साल में आप pointman, असिस्टेंट pointman से आप pointman बन जाओगे, ठीक है। उसके बाद आपका ग्रेड पे अठारह सौ से उन्नीस सौ ग्रेड पे हो जाएगा, ठीक है। आपको ईजिली pointman में क्या होता है, quater ईजिली मिल जाते हैं, और आपको quater ईजिली अगर मिल गया, आप quater में अगर रह रहे हैं तो आपको बहत्तर घंटे काम करना पड़ता है, मतलब कर, करना पड़ सकता है, मतलब उस हिसाब से बारह बारह घंटे के हिसाब से छः दिन के हिसाब से बारह बहत्तर होता है, तो आपको बहत्तर घंटे का आपको तक कोई अलाउंसेस नहीं मिलेगा, मतलब ओवर टाइम जिसे हम बोलते हैं। अगर आप वहीं अगर बाहर रहते हैं, मतलब दूसरी जगह आप रूम लेके रेंट लेके रहते हैं और आप साठ घंटे के साठ घंटे अगर ड्यूटी आप करते हैं तो साठ घंटे के बाद अगर जितने भी घंटे एक्स्ट्रा होगा उसका आपको ओवर टाइम का एक्स्ट्रा मिलेगा, ठीक है। ये बात थोड़ा सा मतलब एक पॉइंट्स से मैंने जानकारी ली थी तो उसने हमें ऐसा बताया था, ठीक है। उसके अलावा एलडीसी एग्ज़ाम होती है, जीडीसी एग्ज़ाम होती है, तो उससे उसके थ्रू भी आप मतलब अपना promotion ले सकते हैं। तो एलडीसी में क्या होता है, दो से तीन साल बाद आप दे सकते हैं, कहीं कहीं दो साल में दे सकते हैं, कहीं कहीं तीन साल में भी दे सकते हैं, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन रहता है। तो उसके एलडीसी के तहत आप TT, SM station master और गुड्स गार्ड्स आप ये मतलब बन सकते हैं यहाँ पर। ये एलडीसी जो एग्ज़ाम होती है सिर्फ pointman को ही अवेलेबल होती है, बहुत अच्छा चांसेस होता है कि आप इसमें promotion ले सकते हैं, ठीक है। जीडीसी में क्या होता है, जीडीसी कोई भी दे सकता है, कभी भी दे सकता है। आप जैसे आज ज्वाइनिंग करें, कल आपका जीडीसी पेपर आप दे सकते हो, ठीक है। ऐसा कोई मतलब फिक्स टाइम ड्यूरेशन नहीं रहता है। इसके थ्रू आप जूनियर कमर्शियल क्लर्क बन सकते हो, सीनियर कमर्शियल क्लर्क बन सकते हो, जूनियर क्लर्क बन सकते हो, स्टेशन मास्टर बन सकते हो, गुड्स गार्ड्स बन सकते हो, टीसी बन सकते हो। मतलब pointman के लिए बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
तो अगर आपको मिलता है तो बिल्कुल आप ज्वाइन करिएगा। और आगे हम इसमें सैलरी की भी बात करते हैं। अगर आपको चैनल अच्छा अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिएगा। अगर हम सैलरी की बात करें आगे तो इसमें बेसिक पे अठारह हज़ार ही है। डीए आपको बयालीस परसेंट के हिसाब से सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये मिलेगा। हाउस रेंट अलाउंस अठारह सौ जेड सिटी में, एक्स सिटी में ये चौवन सौ होता है, बाई सिटी में छत्तीस सौ होता है और जेड सिटी में अठारह सौ होता है। तो मैंने अठारह सौ छोटे स्टेशन के हिसाब से, छोटे सिटी गांव विलेज के हिसाब से मैंने यहाँ पे अठारह सौ जोड़ा है। और ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी मिलता है अगर आपकी ड्यूटी दूसरे स्टेशन पर लगा दी जाती है, जो मतलब आपके स्टेशन से आठ किलोमीटर ज़्यादा दूर है तो आपको ट्रेवल अलाउंस मिलेगा, वो भी पाँच सौ रुपये आपको ट्रेवल अलाउंस मिलेगा एक दिन का। ठीक है, आठ किलोमीटर से ज़्यादा होना चाहिए, आठ किलोमीटर के अंदर है तो आपको ट्रेवल अलाउंस नहीं मिलेगा। ठीक है, अगर इनको नॉर्मली जोड़ा जाए तो अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ साठ होती है। ठीक है, नॉर्मल सैलरी। लेकिन इसमें मैंने नाइट अलाउंस नहीं जोड़ा है, स्पेशल ड्यूटी अलाउंसेस नहीं जोड़ा है, बहुत सारे अलाउंसेस इसमें जो एक्स्ट्रा आपको मिल सकते हैं वो नहीं जोड़े हैं। अगर वो भी जोड़ लिया जाए तो आपकी सैलरी तीस हज़ार के करीब पहुंच जाती है। ठीक है, और एनपीएस वगैरह भी कट जाता है थोड़ा बहुत, तो आप ये मान के चलिए आपके हाथ में सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये आराम से ईजिली आएंगे। तो आगे की इन्फॉर्मेशन के लिए आप बिल्कुल बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you. ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.